Hello everyone, this lecture is for plus one medical and non-medical class काफी topic फर्स चेप्टर दे आपा कर ले सी अगे next topic है laws, कुछ important rules ने, laws ने जिन्नादी केमिस्टी दे वेच काफी अधा जुरूरुत पेंदी है पहला law है, law of conservation of mass most common है, काफी जगाते है, पहला भी आ चुके है, तुसी पहला भी पढ़या हुए है बट आपा है थे थोड़ा जनु अक्सेंड करांगे law of conservation of mass की है, mass can neither be created nor be destroyed जा, total mass of this universe remains conserved जा, और की कैसा दे आपा, total mass of reactants is always equal to the total mass of products मतलब की है दा, कूरे law दा, के universe दा, total mass है, हो मेशा conserve रहन दा, ना ता आपा mass नू बना सकते हैं आप देखोड़ों, ना ही आपा mass नू खतम कर सकते हैं जिनना किसे चीज़ दा mass है गया, ओनना ही रहन है mass नू अपा खतम नी कर सकते, mass नू अपा बना नी सकते, ठीक है mass can neither be created nor be destroyed total mass जिनना भी universe दे विच प्रेजेंट है, ओ constant दा, constant ही रहरे है अगर आपा एक reaction दे according दी देखिए, ता जिननना mass reactant दा होएगा, उनना mass ही product दा होएगा according to this law अगर आपने कोड़ी R reactants ने arrow P product बनगे, आपा suppose कर ले के mass of reactants हैगा MR, mass of product हैगा MP, then MR is always equal to MP so, यह simple जाँ लोगा है के total mass of reactants is always equal to the total mass of products आपा क्योंके chemistry ना डील कर दा है, so chemical reactions accordingly यह से लानू आपा apply करके देखाने, ठीक है कई cases एद देने, जिमी की nuclear reactions होगया है, जिते लोग अप्ली केबल नहीं हैगा क्यों नहीं अप्ली केबल हैगा वो अपा अगे समझ देखा है it means applicable नहीं हैगा, जाता mass खतम हो रहे है, जा mass बन रहे है ताइँ applicable नहीं हैगा mass खतम हो रहे है किते जा रहे है ज़ा कित्तो मास बन रहे है, वो आपा स्टडी कर देया, according to Einstein's equation. Einstein ने most important equation आपानों ध्राइव करके देती है, E is equal to mc square. According to this equation, मास थे अनर्जी दोनों interconvertible ने, means मास नों आपा अनर्जी इच कनवर्ट कर सागरे है, अनर्जी नों अपा मास थे ओच कनवर्ट कर सागर, it means nuclear reactions जिन्ना देवेचय मास अनर्जी देच कनवर्ट हो जीनदा है, मास कथम होगे, अनर्जी बन गी, ज़ा अनर्जी मास थेच कनवर्ट हो जनदा है, hebशा अनर्जी कक्न हिचक थाम होगी, मास बन गया. तो आप मास नों डिस्ट्रोय भी कर रहे हैं थे रिएट भी कर रहे हैं सो मास एंड अनर्जी बोथ हा इंटर कनवर्डेबान मास नों अर्जी छ आण अनर्जी नों मास से कनवर्ड किता जा सकना है ठीक है दिए इट मींज ए जड़ा लौ है ओहर एक थांते अप्लीकेबल नहीं हैगा अपा इनू मॉडिफाई करना पैड़ा है तप इनू मॉडिफाई कीता लौ नू तप नमा लौ की बन गया लौ अफ कंजर्वेशन आफ मास एंड अनर्जी तप हुने ए बोल साकते हैं के अगर अनर्जी वाद है अगर अनर्जी वाद ये था मास काड़ा है ठीक है दोनों इंत्रकनुवर्टेवल नहीं है मतलल दोन दा संफ की रहन दा झिम्हें कहा दी कि ओवरल संफ की से क्वान्टिटी दा चैन रहन है वो और वो यह तो पलस एट reward do खर र ह murrah । है पलस पल रह कर के भी पूना सक दे यह यहाँ 5 पलस 5 कर के भी प्ल खर कर के भी पूना साथ है 7 यह तोटल सम्धी वैलु है हो मेंश्या की रन्धी है, constant रन्धी है, conserve रन्धी है, okay. Now next law है, law of definite composition or definite proportion by mass. एदे विच कि यह अगर अपने कोले कोई pure chemical compound है, यह pure chemical compound always contains same elements combined together by fixed proportion by weight. एदा logic की है, basic की है, अगर आपने कोले कोई pure chemical compound होया, ओ हमेशा ओ ही element तो मिलके बन दाया, जेड़ेयां तो पहला मिलके बने होया, ते ओ element आपस विछ combine करनेगे, जोडनेगे, definite proportion by weight देना, आपा इन्हों example देना, समझ देना, for example, carbon dioxide नो आपा produce करना है, carbon dioxide नो आपा produce करना, लकड लेती है, उन्हों जिलाया, carbon dioxide बनगी, क्योंकि लकड देविच carbon है, calcium carbonate लगता, marble, यहनों आपा heat कीता, calcium oxide बनगी, यहनों ही sodium bicarbonate है, यहनों heat कीता, तो अपने कोले carbon dioxide बनगी, तो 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 देखो, carbon dioxide नो मैं CO2 दिना लिख्या हुए है, क्यों, आपा है change क्यों नहीं कर सकते है, जा change हो सकता है, नो, क्योंकि carbon dioxide लिएगी है, यहाओ CO2 तो बन दिया, क्योंकि carbon है, 2 oxygen नहीं, carbon ते oxygen दी, अगर mass दी ratio यह देविच आपा देखिए, carbon दा atomic mass लिए 12 gram, एक oxygen दा 16 gram, तो दो दा किना अगे 32, तो overall अगर composition देखिए, तो कि नहीं है, थेरी ratio 8, means जदो भी carbon dioxide बनेगा, वो हमेशा carbon ते oxygen तो बनेगा, ते होदे विच carbon ते oxygen दी ratio किरेगी, weight दी ratio किरेगी, थेरी ratio 8, जित्ते मर्जी कोई भी compound पे और chemical compound बन्द है, तो सेम ऐलिमेंटा तो ही मिलके बन्द है, ते होदे विच ऐलिमेंटा दे weight दी प्रपोशन किरेंदी, हमेशा सेम रहेंदी, ते हैगा love constant composition और definite proportion by weight, टीक है जी, ता एक दोनों लौ ने, एक बार तुसी यह दोनों लौ लेक्क पड़ा भी कोशिश करो, ते मिलते नेक्स वीडियो देच, टेक क्यार और बाए वाए